भारत के पांच सबसे अमीर टीचर नमबर पांच खान सर आप सबने खान सर के वीडियो को तो देखा ही होगा विद्यार्थी को खान सर का पढ़ाने का अंदाज काफी पसंद आता है जिन पर अभी 22.4 मिलियन सबस्क्राइबर है खान सर बच्चों से काफी कम फीस लेते हैं और जिस भी बच्चे की आर्थिक स्थिती सही नहीं होती उनसे खान सर फ्री में पढ़ाते हैं खबरों की माने तो खान सर यूट्यूब से हर महीने 12 लाक रुपे कमाते हैं और उनकी कुल संपत्ती 6 करोड रुपे है अवद ओजा एक प्रसिद्ध शिक्षक और मोटिवेशनल स्पीकर है जीने लोग ओजा सर के नाम से भी जानते हैं ओजा सर के पास अपनी खुद की कोचिंग संस्था है जिसमें वे पूरे देश भर के हजारों बच्चों को मोटिवेट करने के साथ-साथ UPSC परीक्षा की तैयारी भी करते हैं उनका पढ़ाने का तरीका सबसे अलग है ओजा सर का पूरा नाम अवद प्रताप ओजा है अवद ओजा सर यूट्यूब के माध्यम से भी बच्चों को पढ़ाते हैं और उनकी यूट्यूब चैनल पर करीबन आठ लाख से भी ज्यादा सब्सक्राइबर है खबरों के मुताबिक इनकी नेट वर्थ 1.4 मिलियन डॉलर यानी लगभग 11 करोड रुपए है विकास दिव्यकीर्ती सर यूट्यूब के माध्यम से भी बच्चों को पढ़ाया जाता है दिविकास सर की यूट्यूब चैनल पर करीबन 11 मिलियन सब्सक्राइबर है और विकास सर की यूट्यूब चैनल पर 2.98 मिलियन सब्सक्राइबर है रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी नेट वर्थ 2.5 मिलियन डॉलर यानी 20 करोड रुपए के आसपास है गनित और इंग्लिश के काफी बहतरीन टीचर डियर सर का पूरा नाम मोहमद काशिफ है उनकी डियर सर नाम की एक YouTube चैनल है और वह अपने YouTube चैनल के माध्यम से बच्चों को पढ़ाते हैं उनकी YouTube चैनल पर 16.9 मिलियन सब्सक्राइबर है रिपोर्ट के अनुसार डियर सर की कुल संपत्ती 29 करोड से भी ज्यादा है फिजिक्स वाले के नाम से काफी मशहूर अलख पांडे भारत के बहतरीन और प्रसिद्ध शिक्षकों में से एक है इन्होंने विद्यार्थियों को इतिहास और भौतिक सीखने के लिए 2014 में एक YouTube चैनल शुरू किया था जिसका नाम Physics वाला रखा था आज उनके YouTube चैनल पर 11.5 मिलन सब्सक्राइबर है और उनकी Physics वाला एप पर 10 मिलियन से भी ज्यादा डाउनलोड है और कहीं बड़े-बड़े शहरों में इनके Offline Coaching Classes भी है Reports के मताबिक उनकी Net Worth करीबन 2000 करोड रुपे है आपको इन में से कौन से शिक्षक का पढ़ाने का तरीका सबसे ज्यादा पसंद है हमें कमेंट करके जरूर बताए वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद